नमस्कार दोस्तों, आपके बीच एक बार फिर हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ। आज हम पढ़ने वाले हैं तत्सम और तद्भव। तत्सम तद्भव स्टार्ट करूं उससे पहले ये बता दूं कि ये टॉपिक हर परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है। दोस्तों, तत्सम तद्भव की पहचान कैसे करें ताकि हम एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन गलत ना करें, बस यही इस वीडियो में ट्रिक के साथ पढ़ाने वाला हूं, तो बने रहे मेरे साथ। स्टार्ट करते हैं साथियों आज की क्लास। तत्सम और तद्भव। तत्सम और तद्भव, एक तो ये ध्यान रखें कि ये शब्द विचार के भाग हैं। शब्द विचार में एक तो तत्सम है, तद्भव है, देशज है, विदेशज है। तो देशज और विदेशज को आगे की क्लास में लेंगे। आज देखेंगे तत्सम और तद्भव कि तत्सम और तद्भव होते क्या है। तो पहले देखें तत्सम। तो तत्सम की हमने संधि की, तत् प्लस सम, टुकड़े कर लिए, इसका अर्थ हुआ उसके समान। अब किसके समान? संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त हो गए हैं, मतलब संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में आके ज्यों के त्यों स्थापित हो गए हैं, ऐसे शब्द क्या कहलाएंगे? तत्सम कहलाएंगे। एक बार परीक्षा में पूछा गया साथियों, तत्सम शब्दों का मूल स्रोत है। तत्सम शब्दों का क्या पूछा गया? मूल स्रोत पूछा गया। मूल स्रोत क्या है? उसमें भाषा दी गई अपभ्रंश, प्राकृत, संस्कृत, पाली। तो इसमें क्या आ जाएगा? मूल, मूल जो स्रोत है वो क्या आ जाएगा? संस्कृत। एक क्वेश्चन ये पूछा गया। एक क्वेश्चन ये पूछा गया कि तत्सम शब्द में तत् किस भाषा के लिए प्रयुक्त हुआ है। ये जो तत् देख रहे हैं ना आप, ये किस भाषा के लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये भी संस्कृत के लिए ही हुआ है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। अब देखें तद्भव क्या होता है। तो तद्भव देखें, तद प्लस भव मानी उससे उत्पन्न। अब किससे उत्पन्न? तो तद तत्सम को हम मान सकते हैं संस्कृत भाषा के वे शब्द जो ज्यों के त्यों आके हिंदी में स्थापित हो गए। और तद्भव क्या है कि संस्कृत के वे शब्द जिनका हिंदी में रूप परिवर्तित हो गया, मतलब हिंदी में आके वो बदल गए, उनका रूप वो नहीं रहा जो संस्कृत में था, यहाँ आके उनका रूप है वो बदल गया। अब कैसे, उदाहरण के द्वारा समझेंगे। अम्र, अम्र, अक्षी और चंद्र, तीन शब्द लिए, ये तीनों ही तत्सम है। तो एक तो ये ध्यान रहे कि आपको रे दिख रहा है नीचे, रे नीचे हो या रे रेफ हो, रे आधा हो, आधा ये रे रेफ है, ये आधा ही है। अगर इस तरीके के आपको शब्द मिलते हैं तो वो शब्द क्या होंगे? प्राय वो तत्सम होंगे। अब देखें अम्र का क्या बना तद्भव हिंदी में, हिंदी में क्या बनेगा? आम। क्या बना? आम्र का क्या बना? आम। अक्षी का क्या बना? आंख। और चंद्र का क्या बना? चांद। तो कहने का मतलब है कि ये शब्द भी हमें हिंदी में देखने को मिलते हैं, लेकिन ये हिंदी में मिलते हैं, इसका मतलब क्या है? ये तत्सम है, इनमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। जैसे ही परिवर्तन हो गया वो क्या हो गए? तद्भव। यहाँ पे देखिए इनका रूप बदल रहा है, आम्र आम में बदल गया, अक्षी आंख में बदल गया, चंद्र चांद में बदल गया।
अब देखते हैं साथियों तत्सम तद्भव पहचानने के नियम, कि तत्सम तद्भव है उसकी पहचान कैसे करें। तो इसमें मुख्य बात है वो ध्यान रखें, ये इंपॉर्टेंट है। और अगर ये चीज़ अगर आप याद रखते हैं तो परीक्षा में तत्सम तद्भव का कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे, क्योंकि तत्सम और तद्भव में कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि तत्सम कौन सा है कौन सा नहीं है, तद्भव कौन सा है कौन सा नहीं है, तो वहाँ पे आपको पहचानने में पहचानने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो वो आपका आज ये प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्यूशन हो जाएगा। देखिए अनुस्वार, ये अनुस्वार व विसर्ग मुख्य रूप से तत्सम शब्दों में पाए जाते हैं या पाया जाता है। अब किसमें, एक तो क्या बताया अनुस्वार और एक क्या बताया विसर्ग। अगर आपको किसी भी शब्द में मिलता है तो वहां पे क्या मिलेगा आपको, उसको क्या मान लेना है, वो तत्सम शब्द ही होगा। कौन सा शब्द होगा? तत्सम शब्द। दूसरा नियम क्या कहता है कि चंद्रबिंदु, ये चंद्रबिंदु है, इसको अनुनासिक भी बोलते हैं, वाले शब्द भी तद्भव होते हैं। तो इसका मतलब अनुनासिक वाले हैं, मतलब चंद्रबिंदु है, वो क्या होते हैं? तद्भव होते हैं। चंद्रबिंदु वाले क्या होंगे? तद्भव होंगे। और अनुस्वार वाले क्या होंगे? और अनुस्वार और विसर्ग वाले क्या होंगे? तत्सम होंगे। अब उदाहरण के द्वारा समझेंगे। देखिए शब्द है अंक, ए के ऊपर देखिए आप अनुस्वार है, अंचल ए के ऊपर अनुस्वार है, आंगन ए के ऊपर अनुस्वार है, और ये साथी साथियों काना है, काना है, तो ये विसर्ग हो गया। यहाँ पे क्या है? अनुस्वार है, यहाँ पे अनुस्वार है, और यहाँ पे इनमें क्या है? अनुस्वार है। अब ये बदलेंगे कैसे कि अब देखो ये चंद्र बिंदु आगे आगे देखिए अंक का क्या बना? आंक, और अंचल का क्या बना? आंचल, आंगन का क्या बना? आंगन। तो मैंने क्या बताया कि अगर आपको चंद्र बिंदु मिलती है तो वो क्या हो जाएंगे? तद्भव। और चंद्र बिंदु के अलावा अगर अनुस्वार मिलता है या विसर्ग मिलता है तो वो क्या हो जाएंगे? तत्सम। इस तरीके से हम इनको दंत का क्या हो गया? दांत, काना का क्या हो गया? काना, और कंटक का क्या हो गया? कांटा। अब इसमें साथियों कुछ अपवाद भी मिलते हैं। क्या मिलते हैं? अपवाद। अपवाद का मतलब यहाँ पे यह है कि जो नियम के अंतर्गत नहीं आते। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अपवाद के रूप में भी आपको मिलेंगे, प्राय ऐसा नहीं होता, पर कभी-कभी हमें कुछ अपवाद मिल जाते हैं। वो देखिए जैसे कंकण शब्द है, कंकण, तो इसमें क्या मिला? इसमें मिला कंगन, तो यहाँ पे अनुस्वार है और अनुस्वार है, वहाँ पे मैंने क्या बताया अभी कि वो अनुस्वार क्या होता है उसमें, उसमें तत्सम होता है, लेकिन यहाँ पे तो नहीं है। और इसमें ऐसे ही घंटिका, ये देखो घंटी, यहाँ पे भी अनुस्वार है, इसमें भी नहीं है। तो कुछ शब्द ऐसे हो सकते हैं जो आपको अपवाद के रूप में मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे भी कुछ पहचान हो सकती है। जैसे अणय आ गया, यहाँ पे अणय आ गया, तो अणय अगर आपको मिलता है तो वो भी क्या होता है, वो भी आपका तत्सम होगा। इस तरीके से इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे। आगे देखें, फिर आगे का नियम क्या कहता है, देखिए साथियों, संयुक्त व्यंजन प्राय तत्सम होते हैं। कौन से? संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन है कौन कौन से? एक तो अक्षय, एक त्र, एक ज्ञ और एक श्रय। ये क्या है? संयुक्त व्यंजन है। और संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं? प्राय किसमें होते हैं? तत्सम में होते हैं। अब देखेंगे कि ये जो अक्षय है, ये अक्षय किसमें बदलने वाला है? अक्षय वाला शब्द तो क्या होगा? तत्सम ही होगा। लेकिन अक्षय के बाद अगर उसमें कोई परिवर्तन आ रहा है तो वो किसमें होगा, वो तत्सम किससे बनेगा वो देखें। जैसे शब्द है क्षेत्र, यहाँ पे क्या देखा आपने? क्ष, यहाँ पे क्या है? क्ष, यहाँ पे भी अक्षय है। तो जहाँ पे अक्षय आ रहा है वो किसमें बदल रहा है? या तो ख में, ख में बदलेगा या वो छ में बदलेगा। तो यहाँ पे देखिए अक्षय है तो ये किसमें बदल गया? ख में बदल गया, खेत बन गया। क्षेत्र का क्या बना? खेत बना। ऐसे ही क्षीर, तो ये अक्षय है, ये ख में बदल गया, खीर बन गया। ऐसे ही क्षति, तो ये अक्षय है, ये किसमें बदल गया? छः में बदल गया। तो वो ख में भी बदल सकता है और छः में भी बदल सकता है। अगर ख और छः में बदल रहा है तो वो किसमें परिवर्तन हो जाएगा? वो तद्भव में परिवर्तन हो जाएगा। किसमें परिवर्तन हो जाएगा? तद्भव में परिवर्तन हो जाएगा। अगर आपको अक्षय, कुछ शब्द ऐसे हैं जैसे, जैसे देखिए क्षेत्र है, चीर है, क्षति है, यहाँ पे देखिए अक्षय आ गया, परीक्षा, परीक्षा का क्या होगा? परख। यहाँ पे देखिए अक्षय किसमें बदल रहा है? ख में बदल रहा है, तो ये परख हो गया। साक्षी, साक्षी का क्या होगा? साखी। ये अक्षय किसमें बदल रहा है? खी में बदल रहा है। तो मुख्य बात क्या है साथियों यहाँ पे कि अगर आपको अक्षय मिलता है, किसी भी शब्द में अक्षय मिलता है, तो वो क्या होगा? वो प्राय तत्सम होगा। उसको, उसकी पहचान किस रूप में करेंगे? तत्सम के रूप में करेंगे। अगर वो कन्वर्ट होगा तद्भव में तो वो कैसे होगा? या तो वो ख में बदलेगा या वो छ में बदलेगा। आगे देखें, त्रय, त्रय किस में बदलता है? त्रय है वो तय में बदलता है साथियों। पहले अक्षय की चर्चा कर लेते हैं। जैसे छीण है वो छीन बन गया, लक्ष्य है तो ये लाख बन गया, ये अक्षय था यहाँ पे, ये ख में बदल गया। ऐसे ही अब यहाँ पे हम बात कर रहे थे, पहले श्रेय की ले लेते हैं। कुछ उदाहरण मैंने यहाँ पे साथियों श्रेय के रख लिए हैं, वो देखें। ये यहाँ पे श्रेय है, ये श्रावण, ये देखो श्रेय किसमें बदल रहा है? इस सह में बदल रहा है। तो ये जो श्रेय है ये किसमें बदल रहा है? सह में बदल रहा है। श्रावण, आश्रय, श्रृंगार, श्रृंगार को ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि ये टाइपिंग में नहीं आया इसलिए मैंने ऐसे लिख दिया। श्रृंगार को ऐसे लिखेंगे, श्रृंगार क्या आ जाएगा? श्रृंगार हो जाएगा। तो ये जो है ये आपको क्या करना है यहाँ पे आ, कि जो श्रेय है वो सह में बदल जाएगा। लेकिन अगर श्रेय कहीं भी दिख रहा है, जैसे यहाँ पे देखिए श्रावण में दिख रहा है, आश्रय में दिख रहा है, श्रृंगार में दिख रहा है, और ऐसे बहुत सारे शब्द हैं, जैसे श्रृंग है, जैसे शब्द है श्रृंग, तो श्रृंग, श्रृंग का क्या हो जाएगा? सींग। श्रृंग का क्या हो जाएगा? सींग। ऐसे बहुत सारे शब्द आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे श्रृंखला है, श्रृंखला है तो वो क्या हो जाएगा? श्रृंखला किसमें बदलेगा? सांकल, सांकल में बदल जाएगा। तो इस तरीके से आपको बहुत सारे शब्द श्रेय वाले भी मिल सकते हैं।
ऐसे ही साथियों आपको क्या करना है, ऐसे ही आपको अब जो ये है, ये ये किसी में बदलता नहीं है, ये है ये किसी में बदलता नहीं है, तो इसके लिए क्या होगा, अब देखें ये कैसे बदलेगा कि ये, ये ये है यज्ञ, ये, ये रागी, अज्ञान, यज्ञोपवीत, तो यहाँ पे गे आ रहा है, क्या आ रहा है, सब में गे आ रहा है, तो गे जिसमें आ रहा है वो क्या हो जाएगा, वो आपका तत्सम हो जाएगा। अब यज्ञ है उसका क्या होगा, जग, रागी का क्या होगा, रानी, अज्ञान का क्या होगा, अजान, और यज्ञोपवीत का क्या होगा, जनेऊ। तो ऐसे ही साथियों अब तरह के उदाहरण मैं आपको बताता हूं। जैसे शब्द लिया हमने रात्रि, क्या लिया, रात्रि। रात्रि का क्या बन जाएगा साथियों, रात। रात्रि का क्या बना, ये त्रय है, त्रय वाले शब्द किस में आएंगे, प्राय किस में आते हैं, तत्सम में। और ये त्रय किस में बदल रहा है, तय में। यहाँ पे देखिए तय में बदल गया। जैसे शब्द लिया मैंने राजपुत्र, शब्द लिया राजपुत्र, तो ये किस में बदला, राजपूत। किस में बदला, राजपूत। ये त्रय किस में बदल रहा है, तय में बदला है। ऐसे ही मैंने शब्द लिया पत्र, शब्द लिया पत्र, तो किस में बदला, ये पत्ता। ये त्रय है, ये किस में बदल गया, त्रय है वो तय में बदल गया। ऐसे ही मैंने शब्द लिया पुत्र, पुत्र, पुत्र का क्या हो जाएगा, पूत। पुत्र का क्या हो जाएगा, पूत। तो ये त्रय है, ये त्रय वाले क्या होंगे, ये होंगे तत्सम, और त्रय तय में बदल जाएगा तो वो क्या बन जाएगा आपका, तद्भव। वो क्या बन जाएगा, तद्भव। ऐसे बहुत सारे शब्द जैसे कुपुत्र है, कुपुत्र, कुपुत्र भी रख सकते हैं इसमें, कुपुत्र, वो क्या बन जाएगा, कपूत। क्या बन जाएगा, कपूत। अब आगे देखें, आगे वाला नियम क्या कहता है कि ये वाले, ये तत्सम वाले शब्दों में जय का प्रयोग, ये जिस शब्द में ये आ रहा है वो क्या है, तत्सम, और अगर उसको किस में बदलना है, किस में बदलना है, तद्भव में बदलना है, तो क्या करेंगे, जय का प्रयोग करेंगे। एक तो नियम ये है। दूसरा नियम क्या है, दोनों मैंने साथ साथ लिए हैं। दूसरा है वह, वह वर्ण वाले तत्सम शब्द का बै तद्भव बन जाता है। वह वर्ण वाले हैं वो किस में बदल जाएंगे, बै में बदल जाएंगे। तो ये वह के जितने भी शब्द हैं वो प्राय किस में आएंगे, तत्सम में आएंगे। अब देखें जैसे शब्द आया युग, यहाँ पे देखिए ये है, ये किस में बदल रहा है, ये जय, जुग किस में बदल रहा है, जय में बदल रहा है, जुग। यहाँ पे यश ये है, किस में बदल रहा है, जय में। तो यश ये शब्द है, ये क्या होगा, तत्सम, और ये क्या हो जाएगा, तद्भव। ऐसे यमुना, यमुना को ये, ये किस में बदल रहा है, ये जय में बदल रहा है, ये यमुना किस में बन गया, जमुना में। ऐसे ही यशोदा, ये, ये किस में बदल रहा है, जय में, ये जसोदा। तो यशोदा जो है ये किस में आ जाएगा, तत्सम, क्योंकि इसमें ये है, और ये का जय बन गया, वो क्या बन जाएगा, तद्भव। अब देखते हैं वह से बै कैसे बनता है। जैसे वह है वानर, वानर क्या लिखा, वह किस में बदल रहा है, यहाँ पे बै में, ये वह किस में बदल रहा है, बै में, बंदर। वाणी, ये वाह है, ये किस में बदल रहा है, बा में, तो बै में, ये वह किस में बदला, बै में। वाणी, बानी।
वचन बचन, वज्रांग बजरंग, तो ये वर्ण बरन, विवाह ब्याह, वणिक बनिया, इस तरीके से क्या हो जाएगा आपका, ये किसमें बदल जाएगा, ये तद्भव में बदल जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, आगे देखिए, इसके बाद, इसके बाद चार नंबर है, उसमें देखें तत्सम शब्दों में श वर्ण का प्रयोग। किस वर्ण का? श का। अब वो देखें स किसमें बदल रहा है, ये, ये स बदल रहा है इसमें, और स जरूरी नहीं है साथियों पूरा हो, आधा भी आपको मिल सकता है। क्या मिल सकता है? आधा भी मिल सकता है। ये स किसमें परिवर्तन हो जाएगा? इसमें हो जाएगा। अब देखें जैसे शब्द आ गया आशीष, ये स है, ये किसमें परिवर्तन हो रहा है? इसमें हो रहा है। लेकिन एक ध्यान और दें, अगर ये स नीचे दिया, इसका तुरंत मैंने नीचे रखा, वो ये शब्द भी क्या होंगे? इस स वाले दोनों स हैं, स श दोनों हैं, ये किसमें होंगे? तत्सम में होंगे। लेकिन ये बदलेगा किसमें? ये तीसरे स में बदलेगा। इसमें कैसे? जैसे आशीष है, ये स में बदल गया, लेकिन ये स है, ये भी इस स में बदल रहा है। जैसे सियाला तो ये बन गया साला। ऐसे शिक्षा, अब यहाँ पे ये स है, ये किसमें बदल रहा है? ये इस स में बदल रहा है। लेकिन अक्षय भी साथियों देखिए किसमें बदल रहा है? ख में बदल रहा है। तो शिक्षा का क्या हो जाएगा? सीख। अशीति का क्या बन जाएगा? अस्सी। ऐसे ही दूसरा नियम है तत्सम शब्दों में श का प्रयोग। तो स का प्रयोग देखो यहाँ पे आधा भी है और पूरा भी मिल सकता है। तो ये आधा मिल गया काष्ठ, तो ये क्या बन गया आपका? तत्सम। यहाँ पे देखिए ये आधा स है, ये क्या बन गया? तत्सम। यहाँ पे भी आधा स है, ये क्या बन गया? तत्सम। पूरा भी मिल सकता है ये, तो ये क्या बन गया? तत्सम। अब तद्भव क्या बना? काष्ठ का काठ, उष्ट का क्या बना? ऊंट, और ओष्ठ का क्या बना? ओठ। अब लेते हैं आगे वाला नियम, अणय। अणय तत्सम वाले शब्दों में तद्भव बनाने के लिए नए का प्रयोग। इसका मतलब अणय जो जिस शब्द में मिल गया वो क्या हो जाएगा? तत्सम हो जाएगा। अणय जिस शब्द में मिल गया वो क्या बन जाएगा? तत्सम। और अगर तत्सम से तद्भव बनाना है तो उसके लिए किसका प्रयोग करेंगे? नए का प्रयोग करेंगे। देखें गुण, ये अणय है यहाँ पे, इसका मतलब ये क्या है? तत्सम है। ये किसमें परिवर्तन हो गया? नए में परिवर्तन, गुण, तो ये क्या बन गया? तद्भव बन गया। ऐसे ही झरण, ये अणय है, ये किसमें परिवर्तन हो गया? ये नए में, या झरना, झरण क्या बन गया? झरना। ऐसे ही स्वर्ण, स्वर्ण किसमें बदल गया? सोना। ऐसे ही प्राण, अणय है, ये किसमें बदल गया? ये नए में बदल गया। तो ऐसे ही अणय वाले जो शब्द हैं वो तत्सम है, और अणय से अगर आपको तद्भव बनाना है तो नए का प्रयोग वहां पे किया जा सकता है। आगे देखें, आगे का नियम क्या कहता है कि जिन शब्दों में त्रय, और ये रे रेफ है साथियों, रे रेफ, रे रेफ का मतलब ये वाला रे जो ऊपर लगता है, ये रे, इसको रेफ बोलते हैं, रे रेफ। रे कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के साथियों। एक तो ये रे हो गया, एक ये रे नीचे लगता है, एक ऊपर लगता है, और एक टे और डे के नीचे लगता है, ये ट्रक, ड्रक, ट्रक, ड्रम ऐसे।
तो एक तो त्रय शब्द और एक र रेफ वाला और एक री, अगर ये आपको शब्द में कहीं भी मिलते हैं तो वहाँ प्राय तत्सम शब्द होते हैं। क्या होते हैं? तत्सम शब्द होते हैं। कैसे देखें, यहाँ पे देखिए री आ गया, इसके नीचे क्या है? री, इसके ऊपर क्या है? र आया है, यहाँ पे क्या है? त्र आया है, यहाँ पे क्या है? री आया है, यहाँ पे क्या है? र आया है, यहाँ पे क्या है? त्र आया है। ऐसे ही ये फिर से आ गया आधा और री भी आ गया, ऐसे ही इसमें र आ गया और ऐसे ही इसमें त्र आ गया। यहाँ पे क्या आ गया? त्र आ गया। ये त्र किसमें बदल रहा है? आप पहले भी बता चुका हूँ, ये री है, ये र आ गया, ऊपर र रेफ आ गया और ये त्र आ गया तो तय में बदलेगा, ये तो पहले ही बता, बता चुका हूँ आपको। तो देखें गृह का क्या हो जाएगा साथियों? घर, और कर्ण का क्या हो जाएगा? कान, क्योंकि अण न में बदलता है तो यहाँ पे भी बदल रहा है। रात्रि त्रय तय में बदलता है तो यहाँ पे भी बदल रहा है। घृत, घी, कार्य, कारज और पुत्र, पूत त्रय तय में बदलता है। पृष्ठ, पीठ, दुर्लभ, दूल्हा, राजपुत्र, राजपूत, मृतिका, मिट्टी और कपूर, कर्पूर, कपूर, कुपुत्र, कपूत। ये, ये ऐसे शब्द हैं जो कहीं ना कहीं एग्जाम में आए, वही यहाँ पे मैंने रखने का प्रयास किया है। तो आपको करना क्या है, त्रय वाला और र रेफ जो ऊपर र ऊपर लगा हुआ वो और री, ऐसे शब्द के अंदर ये अगर आपको मिलते हैं तो वहाँ पे क्या मानना है, प्राय तत्सम माने जाएंगे। आगे साथियों कुछ महत्वपूर्ण बातें और देख लें साथ साथ। हिंदी की सभी क्रियाएं, हिंदी की सभी क्रियाएं क्या होती हैं? तद्भव होती हैं। क्या होती हैं? तद्भव होती हैं। कौन कौन सी? जैसे चलना, पढ़ना, सोना, उठना, ये सारी की सारी क्या हैं? ये तद्भव हैं। क्या है? तद्भव हैं। एक चीज़ और भूल गया साथियों, वो भी बता देता हूँ आपको। एक तो डा और एक ढ, ये उत्क्षिप्त व्यंजन है। क्या है? उत्क्षिप्त व्यंजन है। ये भी क्या होंगे? ये भी आपके तद्भव होंगे। क्या होंगे? तद्भव होंगे। अब कैसे? जैसे शब्द है घोड़ा, अब घोड़ा आ गया तो ये घोड़ा क्या है? ये क्या है? तद्भव है। क्या है? तद्भव है। तो ड और ढ वाले जो हैं ये भी जो उत्क्षिप्त व्यंजन जिनको बोला जाता है, ये भी किस में आएंगे? तद्भव में आते हैं। आगे देखें, यदि अंकों को शब्दों में लिखें, बहुत महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं, यदि अंकों को शब्दों में लिखें एक शब्द को छोड़ के, मात्र एक को छोड़ के, किसको? एक अंक को, एक अंक है उसको छोड़ के सभी अंक तद्भव होंगे। क्या होंगे? तद्भव होंगे। इसका मतलब दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, है ना, छः, सातवां, आठवां, ये जो हम लिखते हैं ये सारे के सारे किसमें होंगे? ये तद्भव में होंगे। किसको छोड़ के? सिर्फ एक को। एक किसमें माना जाएगा? ये तत्सम में माना जाएगा। किसमें माना जाएगा? तत्सम में माना जाएगा। आखिर देखिए संस्कृत, ये साथियों कृत है, संस्कृत के उपसर्गों से बने शब्द तत्सम होते हैं। संस्कृत के जो उपसर्ग हैं वो तत्सम ही होंगे। अब जैसे आया प्रतिपल, शब्द आया प्रतिपल, शब्द आया यथार्थ। तो इनमें क्या है? इनमें प्रति उपसर्ग है, इसमें क्या है? यथा है। तो इस तरीके आमरण आज है जैसे है, तो जो संस्कृत के उपसर्ग हैं वो भी क्या होते हैं? तत्सम होते हैं। और एक साथी और ध्यान रखना है कि संधि हमेशा तत्सम शब्दों की होती है, इसलिए संधि करने से पहले मतलब पूर्व में और बाद में जो टुकड़े करते हैं वो भी क्या शब्द क्या होते हैं? वो भी तत्सम होते हैं, क्योंकि संधि है वो हमेशा तत्सम शब्दों की होती है, ये ध्यान रखना है। आज का सेशन यहीं ख़त्म करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आए साथियों लाइक और शेयर ज़रूर करें, और हाँ, ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का सफ़र यहीं तक, फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय हिंदी।